Welcome back दोस्तों, इस एक नई वीडियो के अंदर आज क्या अपडेट्स है crypto के करेंसी के रिलेटिव और क्या चल रहा है मीम कॉइन्स के अंदर, क्या चेंज हुआ है, ट्विटर पे क्या अनाउंसमेंट है, पूरी की पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे मार्केट की कि मार्केट के अंदर क्या चल रहा है। तो सबसे पहले मार्केट कैप की बात की जाए तो 3.1 ट्रिलियन हो चुका है, 0.72% बढ़ा है 24 आवर्स के अंदर। और वहीं पे जो ट्रेंडिंग में कॉइन चल रहे हैं उनमें XRP नंबर 1 है और डोज पे डोज कॉइन नंबर 5 पे चल रहा है। और आपको बता दें मार्केट कैप की यहाँ पे बात की जाए 3.1 ट्रिलियन हो चुका है मार्केट कैप। ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात की जाए तो 176.4 बिलियन हो चुका है। बिटकॉइन डोमिनोज की बात की जाए तो 59.93% हो चुका है। फियर एंड ग्रीड की बात की जाए तो 83 पे फियर एंड ग्रीड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और बात की जाए बिटकॉइन की तो यहाँ तो भाई ऑल टाइम हाई पे हाई लगते जा रहे हैं। बिटकॉइन ने 94 जो हाई था उसको भी ब्रेक कर दिया, उससे ऊपर भी थोड़ा जाके हाई बना दिया है, 94 को क्रॉस कर दिया और लगभग 94 के आसपास ही बिटकॉइन ट्रेड करता नजर आ रहा है। 1.87% अभी भी ऊपर बना हुआ है, ग्रीन यहाँ पे बना हुआ है। अब चलते हैं दोस्तों, बात करेंगे बाकी कॉइन्स के बारे में। Shiba Inu coin की बात की जाए तो 2 से 2.5% यहाँ गिरावट देखने को मिल रही है और ट्रेडिंग वॉल्यूम भी थोड़ी डाउन जा चुकी है Shiba Inu coin की, ग्राफ भी पूरे का पूरा यहाँ पे डाउन देखने को मिल रहा है। और बात करेंगे डोज कॉइन की, क्योंकि Shiba डोज को फॉलो करता है तो यहाँ भी 2 से 2.5% का करेक्शन देखने को मिल रहा है। और बात करें Floki Inu coin की तो यहाँ 8% प्राइस अप हो चुका है, क्योंकि ये कॉइन पहले जब डोज Shiba बढ़े थे तब ये कॉइन बढ़े नहीं थे, तो आज देख सकते हो आप Floki Inu coin भी काफ़ी बढ़ चुका है। और वहीं पे बात करें Pepe Inu coin की तो यहाँ भी 3 से 4% गिरावट देखने को मिल रही है। तो बढ़ते हैं दोस्तों ट्विटर की ओर, क्या अनाउंसमेंट है वो भी बता दें आपको, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि लगातार आपको crypto की अपडेट देते रहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आपको ऐसी अपडेट्स डेली टू डेली मिलती यहाँ पे रहे। सबसे पहला जो ट्वीट यहाँ पे निकल के सामने आया है, ब्लैक रॉक और फाइनलिटी, ये दो नाम तो दोस्तों हमेशा ही रहते ही रहते हैं। ETF did combined 4.17 billion in trading volume today. मतलब कहीं ना कहीं दोस्तों 929394 बिटकॉइन कहीं भी जा रहा है, ये लोग बाय ही कर रहे हैं। तो आप एक अनुमान लगा सकते हो आने वाला टाइम जो अगला मंथ है या इस मंथ की क्लोजिंग कह लीजिए, कहाँ तक जाके हो सकती है, क्योंकि जो यहाँ पे बात की जा रही है 1.5 लाख तक की प्रेडिक्शन निकल के सामने आई थी दिसंबर तक, और बचा कुछ भी टाइम नहीं है अभी, तो सिर्फ कह सकते हो 40 दिन भी नहीं बचे हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ से एक बड़ा मूव बिटकॉइन दो डेढ़ मंथ के अंदर देख दिखा सकता है, देखने को मिल सकता है, जैसा कि एक्सपर्ट लोग कह रहे हैं।
अगला ट्वीट है Michael Saylor MicroStrategy to raise 2.6 billion up from 1.75 billion to purchase more bitcoin. देख लीजिए अब किस तरीके से यहाँ पे बड़ी बड़ी बाइंग बड़ी बड़ी बाइंग निकल के सामने आ रही है। 2.6 बिलियन की यहाँ पे और बाइंग की बात की जा रही है, तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं आने वाला टाइम जो सिनेरियो है वो पूरे का पूरा चेंज होता हुआ नज़र आ सकता है। और बात करें मार्केट की, यहाँ अगला ट्वीट की, bitcoin has largest market cap than top three bank in the world combined. तो तीन बड़ी जो कह सकते हो बैंक्स हैं वर्ल्ड के अंदर, जैसा कि number one JP Morgan, bank of America, IC bank of China. तो यहाँ पे इन तीनों को पिछाड़ दिया है बिटकॉइन ने। बिटकॉइन की जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो जो कह सकते हो मार्केट कैप है, सॉरी ट्रेडिंग वॉल्यूम कह रहा हूँ, एक पॉइंट एटी फाइव ट्रिलियन है। और जेपी मॉर्गन की बात की जाए तो यहाँ पे छः सौ चौरासी बिलियन ही है और बैंक ऑफ अमेरिका की तीन सौ फिफ्टी सिक्स बिलियन ही है। तीन बड़े बैंकों को बिटकॉइन ने यहाँ पे पिछाड़ दिया है मार्केट कैप के अंदर अगर बात की जाए तो। तो अच्छी बात है क्योंकि बाइंग हो रही है, मार्केट कैप तो बढ़ना ही है दोस्तों। पैसा जो मार्केट के अंदर आ रहा है तो कुछ ना कुछ बड़ा तो यहाँ पे देखने को मिलना ही है। तो अगले ट्वीट की तरफ बढ़े दोस्तों। अगला ट्वीट क्या कह रहा हूँ, माइक्रो स्ट्रेटजी ने यहाँ पे और कहा है कि 100 बिलियन मार्केट कैप उन्होंने हासिल यहाँ पे कर लिया है। ये भी एक अच्छी बात कही जा सकती है। तो अगला ट्वीट जो है दोस्तों वो आपको बताएं, अगला ट्वीट खत्म हो चुके हैं ट्वीट, क्योंकि आज की अपडेट्स इतनी ही निकल के सामने आई थी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में अपने और भी अपडेट लेके आने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching.